हेलो एवरीवन, आज मैं आपको पाँच मिनट में पाइनएप्पल कट करने का तरीका बता रही हूँ। ये बहुत ही आसान तरीका है और इससे कोई भी अच्छे से कट कर सकता है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। उसके बाद में मैंने इसमें पाइनएप्पल को प्रिजर्व करना भी बताया है, तो आप इस तरह से पाइनएप्पल प्रिजर्व करके फ्रिज में या फ्रीज़र में रख सकते हैं स्टोर करके। तो अभी आने वाले टाइम में फेस्टिवल टाइम है, तो उस टाइम में आप इसे इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए पाइनएप्पल प्रिजर्व करना सीखते हैं। आज मैं आप सभी को यहाँ पर पाइनएप्पल काटने का एकदम इजी तरीका बताती हूँ। जनरली हम लोग पाइनएप्पल को पहले छीलते हैं और उसके सारे कांटे निकालते हैं और उसके बाद में हमें इसे काटना पड़ता है, तो उसके लिए हमें बहुत टाइम लगती है, कम से कम 20 से 25 मिनट लग जाते हैं उस प्रोसेस में। अभी हमें इसमें सिर्फ इसकी स्लाइसेस करनी है और उसके बाद में हम इसे एक रिंग के जैसे निकाल लेंगे, जैसे बाजार में टीन में से निकले हुए आते हैं बिल्कुल उसी तरह से। फिर उसके बाद में आपको मैं इसे प्रिजर्व करना भी बताऊंगी। इस तरह से मैंने इसे बीच में से काट लिया है। अब उसी तरह से हम इसकी इतनी मोटी स्लाइसेस कर लेंगे। स्लाइसेस आपको जैसी भी चाहिए है, आप उतनी मोटी या पतली रख सकते हैं। इस तरह से हम इसे सारी स्लाइसेस कट कर लेंगे। इस तरह से मैंने ये सारे पाइनएप्पल की स्लाइसेस कर ली है। आप देख सकते हैं इसका बाहर का पार्ट बिल्कुल ऐसा ही है। फिर हमें लेनी है इस तरह की कोई किनारे वाली कटोरी, या फिर आप इस तरह की कोई गिलास भी ले सकते हैं। फिर हम इस तरह से इसे रख के और इसे हम कट कर लेंगे। ये बिल्कुल कटोरी की शेप में निकल गया है इस तरह से, और जो इसकी कांटे वाली रिंग है वो इस तरह से निकल गई है। इस तरह से हम ये सारे निकाल लेंगे। इस तरह से हमने ये सारी स्लाइसेस निकाल ली है। अगर इसमें कहीं कहीं कांटे लगे हुए रह जाते हैं तो आप उन्हें चाकू से निकाल लें, क्योंकि कई बार ये, ये कांटे हैं, इनसे हमारा गला भी ख़राब हो जाता है। फिर हमें निकालना है इसके सेंटर वाला पार्ट। अब हम इसके सेंटर वाले पार्ट को निकाल लेंगे। इस तरह का जो नोज़ल आता है उससे निकाल सकते हैं आप, या फिर कोई ढक्कन होता है उससे भी निकाल सकते हैं। इस तरह से ये भी निकल जाता है। अगर ये थोड़ा हार्ड ज़्यादा है तो आप इसे थोड़ा सा चाकू की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। ये बिल्कुल हम जो मार्केट से टीन वाला डिब्बा लाते हैं उसी साइज़ की और उसी टाइप की निकली है स्लाइस। इस तरह से हम ये सब में से भी निकाल लेंगे। ये इसका सेंटर का ये जो आ, ये कड़ा वाला पोर्शन रहता है, कड़क वाला, इससे भी गला खराब होता है तो इसको भी हमें नहीं खाना चाहिए। इस तरह से हमने ये सारे पाइनएप्पल की रिंग्स बना ली है। अब मैं आपको इन्हें प्रिजर्व करने का तरीका बताती हूँ। इन्हें आप फ्रिज में प्रिजर्व करके दो से तीन महीने तक रख सकते हैं, और अगर फ्रीज़र में स्टोर करते हैं तो छः से आठ महीने तक स्टोर कर सकते हैं। इस तरह से आप स्लाइसेस में भी कर सकते हैं या फिर इसके पीसेस करके भी कर सकते हैं। इसके लिए मैंने ली है एक पतीली, इसमें मैं डाल रही हूँ चार कप जितना पानी। मैं ये मेज़र कप से ले रही हूँ, आप कोई भी नॉर्मल कप से भी ले सकते हैं।
फिर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप शक्कर। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ बिल्कुल चुटकी भर जितना सिट्रिक एसिड, जिसे हम नींबू सत या नींबू फूल भी बोलते हैं। ये इसमें प्रिजर्वेटिव का काम करता है। अब हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ पाइनएप्पल स्लाइसेस। इसमें पानी इतना होना चाहिए कि ये उसमें डूबे हुए रहे। अगर आपने ज़्यादा पाइनएप्पल लिया है तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी और ज़्यादा शक्कर लें। एक उबाल आने के बाद में हमें इसे सिर्फ पाँच मिनट ही उबालना है, उससे ज़्यादा नहीं। और फिर गैस बंद करके इसे ठंडा कर लेना है। इसे उबलते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं गैस बंद कर दूंगी और इसे हम ठंडा कर लेंगे। इस तरह की ये स्लाइसेस बनी हैं। पाइनएप्पल बिल्कुल ठंडे होके रेडी है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे एक कांच की बॉटल में स्टोर करेंगे। इसे मैंने अच्छे से क्लीन करके और थोड़ा सा स्टरलाइज कर लिया है गर्म पानी से। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे ये पाइनएप्पल स्लाइसेस। आप इसे कोई एयर टाइट डिब्बे में भी डाल सकते हैं। ये हमारी पाइनएप्पल स्लाइसेस बिल्कुल बन के रेडी है। इसे आप स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में भी और फ्रीज़र में भी। मैंने इसी तरह के पाइनएप्पल से पाइनएप्पल क्रीम भी बनाई हुई है और पाइनएप्पल केक भी बनाया हुआ है। उसका वीडियो भी मेरे चैनल पे है, तो आप देख सकते हैं। मैं उसका लिंक भी डाल दूंगी इसमें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.